Hello everyone, myself Krishna and मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Rising Champs में। सो, आज हम लोग टाइम एंड वर्क का टाइप नंबर सिक्स देखने वाले, जो कि आपका बेस्ड होने वाला है जब आप किसी चीज़ को डिफरेंट रेट में परचेस करते हो, ठीक है ना। बहुत सारी चीज़ों को जब आप डिफरेंट डिफरेंट रेट में परचेस करके डिफरेंट रेट में आप चीज़ों को बेच देते हो। ये चीज़ अक्सर हम लोग को होलसेल मार्केट में देखने के लिए मिलता है कि वो बहुत सारी क्वांटिटी जो है कुछ रेट में खरीद के लेकर आते हैं और बहुत सारी क्वांटिटी जो है डिफरेंट रेट में बेचते हैं। तो इसका जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में ये कॉन्सेप्ट भी काफ़ी देखने के लिए मिलता है। वैसे भी जनरली मैंने वही सारे कॉन्सेप्ट यूज़ किए जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में, ENTRANCE एग्जाम में बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो नो डाउट कि ये ये टाइप भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, लेक्चर स्टार्ट करने के पहले अगर आपको लेक्चर के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो नीचे दिए गए नंबर पे आप ज़रूर मुझे मैसेज करिए या कॉन्टैक्ट करिए, या फिर हम लोग की जो ऑनलाइन बैचेस है अगर वो ज्वाइन करनी हो, उससे रिलेटेड कुछ क्वेरी हो तो आप ज़रूर मुझे कांटेक्ट जो है कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं टाइम एंड वर्क के टाइप नंबर सिक्स के साथ में, जो कि आज हम लोग का जो बेस्ड ऑन होने वाला है वो डिफरेंट रेट के ऊपर, कि जब आप डिफरेंट रेट में कोई चीज़ खरीद रहे हो और डिफरेंट रेट में कोई चीज़ बेच रहे हो। जैसे कि अगर आपने डिफरेंट रेट में कोई डज़न खरीदा है, जैसे एक डज़न आपने खरीदा है साठ रुपये का और एक डज़न आपने बेचा है अस्सी रुपये का। अब देखो एक डज़न में टोटल क्वांटिटी कितनी होती है, बारह होती है ना। तो ये अलग अलग रेट में खरीदे और बेचने वाली जो है कीमत है। चलो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन के ऊपर आता हूँ, डायरेक्ट ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं दूंगा इसका, और इसका हम लोग कुछ एक अप्रोच सीखेंगे, इसका कोई फॉर्मूला की ज़रूरत नहीं है। मैंने अक्सर बच्चों को देखा है कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए लोग फार्मूला यूज़ करते हैं, बट आई थिंक कोई भी फार्मूला मैं आपको नहीं बताने वाला। एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट जिसके हेल्प से हम लोग ऐसे क्वेश्चनों को ट्वेंटी थर्टी सेकेंड के अंदर निकाल सकते हैं। चलो ट्वेंटी सेकेंड थर्टी सेकेंड के अंदर निकालना है तो पहले क्वेश्चन को समझते हैं कि सर रीता ने किसी कोई बाय किया है टॉय को एट फिफ्टीन फॉर टेन रुपीज, इसका मतलब क्या है, एंड सेल किया है टेन फॉर फिफ्टीन रुपीज। इसका मतलब पहले समझो, ये ज़्यादा ज़रूरी है। फिफ्टीन फॉर रुपीज टेन का मतलब क्या है कि रीटा ने पंद्रह टॉय खरीदा है, पंद्रह टॉय खरीदा है कितने टोटल रुपीज में, कितना, दस रुपए में। ये टेन रुपीज पर टॉय नहीं है, टेन रुपीज टोटल टेन रुपीज में इसने पंद्रह टॉय को खरीद लिया है और बेचा कितने में है सर, दस टॉय उसने बेच दिए हैं पंद्रह रुपए के रेट में। अब देखो ये बात समझो कि एक रेट है, ऐसा नहीं कहा गया कि रीता ने सिर्फ पंद्रह ही टॉय खरीदा है, उसने कहा गया है fifteen at fifteen for ten rupees, मतलब पंद्रह टॉय दस रुपए में खरीद रही है वो, मतलब उस रेट से खरीद रही है। मतलब अगर थर्टी खरीदे होते तो बीस रुपए देना होता, अगर और खरीदे होते तो और पैसा देना होता इस रेट के हिसाब से, ठीक है। तो इससे बोल रहा है कि इस प्रोसेस में गेन कितना हुआ। तो देखो एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट है इसमें कि देखो जब आप कितनी जो भी जितनी भी चीज़ आप खरीदोगे, मान लो आपने सौ चीज़ खरीद के लेकर आ रहे हो दुकान में, ठीक है, और अभी आप अस्सी ही बेचे हो, अभी भी तो 20 बेचना बाकी रह गया है। तो मैं बोल रहा हूँ कि जब तक आप ये 100 की 100 चीज़ बेच नहीं देते, जितना आपने खरीदा, मतलब 100 खरीदा है तो 100 अगर आप बेच नहीं देते तब तक आप ये क्लियर नहीं बता पाओगे कि आपको टोटल इस प्रोसेस में मुनाफा, प्रॉफिट या फिर लॉस कितने का हुआ। तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको ये बोलता है कि सर एक काम करो, पहले बात तो क्वांटिटी को सेम बना दो। क्वांटिटी को क्या बना दो सर? सेम बना दो with the help of LCM. LCM से क्या करोगे आप? क्वांटिटी को सेम बनाने की कोशिश करोगे। अब देखो यहाँ पे क्वांटिटी कितनी है, 15 है और 10 है, तो 15 और 10 का एलसीएम कितना होता है? एलसीएम कितना होता है थोड़ा सा अंदाजा आप लगा सकते हो कि 30 होता है, ठीक है ना। एलसीएम ही लेना, क्रॉस मल्टीप्लाई मत करना क्योंकि डिफिकल्ट हो, ज़्यादा बड़ा नंबर बन जाएगा वो। तो देखो अब ये 15 की जगह पे मैं क्या लिख दूंगा, 15 के जगह पे मैं क्या लिख दूंगा, यहाँ पे क्वांटिटी लिख दूंगा 30 और यहाँ पे भी क्वांटिटी कितना लिख दूंगा 30। अब इसको जो है मैंने इंटू टू किया है और इसको जो है मैंने इंटू क्या किया है, 3 किया है। तो जैसे आप इन दोनों को बदलोगे वैसे आपको इसका टोटल प्राइसिंग भी बदलना पड़ेगा। वो इसलिए देखो 15 चीज़ को अगर आप 10 रुपए में खरीद रहे हो तो 30 रुपए को खरीदने में आपको 20 रुपए तो देना पड़ेगा ना, ऑफकोर्स डबल देना पड़ेगा ना। और 10 चीज़ को अगर आप 15 में बेच रहे हो तो 30 चीज़ को बेचने में आपको और 3 गुना पैसा मिलेगा, मतलब 45 रुपीज़ में बिक जाएगी वो चीज़। अब देखो क्लियर कट मुझे दिख रहा है कि सर मैंने 30 चीज़ खरीदी 20 रुपये में और 30 चीज़ बेच दी 45 रुपीज़ में। तो सर क्लियर कट मुझे नज़र आ रहा है कि मुझे 25 रुपए का यहाँ पर हो रहा है, क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, 25 रुपए का क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। हर 30 आर्टिकल में, हर 30 टॉय को खरीदने और बेचने में मुझे 25 रुपए का यहाँ पर क्या होगा, 25 रुपए का क्या होगा यहाँ पे प्रॉफिट हो जाएगा। अब आप बोलोगे सर प्रॉफिट परसेंटेज कैसे निकालें? सिंपल है कि सर 25 रुपए का प्रॉफिट, कॉस्ट प्राइस कितना है, 20 रुपए है इंटू 100, तो सिंपल वन फाइव एक सौ पच्चीस परसेंट का यहाँ पर क्या हो रहा है, इसको प्रॉफिट हो रहा है। 125% का क्या हुआ यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। बट कॉन्सेप्ट कितना सिंपल है, देखो क्वांटिटी को आपको क्या बनाना है, सेम बनाना है, क्योंकि क्वांटिटी जब तक बराबर नहीं दिखेगी आपको या बराबर चीज़ आप खरीद के बेच ना दो तब तक आपको चीज़ों में प्रॉफिट या फिर लॉस नज़र या फिर आप, अ, अंदाज़ा नहीं लगा पाओगे। ठीक है, सिंपल। चलो इसी से रिलेटेड कुछ हम लोग क्वेश्चन करेंगे। आज मैं सिर्फ पांच ही क्वेश्चन लेकर आया, बट पांचों के पांचों क्वेश्चन में थोड़ा सा वेरिएशन जरूर है, तो लास्ट तक जरूर बने रहिए। महेश ने बाय किया है ट्वेल्व एग, ट्वेल्व एग फिर से क्वांटिटी 12 है और रेट क्या है इसका 10 है। रेट मत, रेट मत बोलो, टोटल बोलो, क्योंकि रेट इसका अलग हो जाएगा। रेट क्या हो जाएगा, रेट की अगर मैं बात करूँ तो रेट मतलब एक टाइप का एवरेज होता है, और एवरेज मैंने सिखाया, एवरेज का फॉर्मूला है टोटल अपॉन क्वांटिटी, तो रेट हो जाएगा इसका टेन बाय ट्वेल्व। ठीक है ना, रेट आपका मतलब पर टॉय का रेट है ये टेन बाय ट्वेल्व।
तो वो चीज़ अलग है। 16 को सोल्ड किया है मैंने बीस रुपये पे, देखो ये दोनों खरीदने वाला प्राइस है, ये बेचने वाला प्राइस है, और अब वो पूछ रहा है कि ओवरऑल मुझे प्रॉफिट कितने का हो रहा है। तो सिंपल सी बात है कि सर एलसीएम निकाल लो। एलसीएम किसका निकालोगे, 12 और 16 का, ताकि मुझे क्वांटिटी सेम मिल जाए, जो कि बनेगा 48 बनेगा। फिर आप बोलेंगे सर क्वांटिटी जो है अब मैं 48, 48 लेता हूँ, तो टोटल कितना करना पड़ेगा सर, इसको इंटू फोर और इसको इंटू थ्री किया है आपने, into three sorry into four और इंटू थ्री किया है, तो इसको भी इंटू फोर करना पड़ेगा मतलब 40, और इसको इंटू थ्री करना पड़ेगा 60। स्टिल मुझे क्लियर कट यहाँ पे बीस रुपये का प्रॉफिट जो है नज़र आ रहा है, बीस रुपये का प्रॉफिट। और प्रॉफिट परसेंटेज के लिए profit upon cost price into hundred, cost price कितना है मेरा 40 है, तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया 40, तो ये आ जाएगा आपका 50% का प्रॉफिट। 50% का क्लियर कट आपको क्या नज़र आ रहा है, प्रॉफिट नज़र आ रहा है। ठीक है, तो एकदम सिंपल, क्वांटिटी को बराबर बना लो, फिर आप जो टोटल रुपीज़ में आपने खरीदा है और टोटल रुपीज़ में बेचा है उसका डिफरेंस देख के आपको क्लियर कट समझ में आ जाएगा कि कितना प्रॉफिट या कितना आपको लॉस हुआ है। फिर उसी के हेल्प से आप प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज जो है इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। <clears throat> चलो तो इसके कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं। अब इस क्वेश्चन को फटाफट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ कि 25 से 30 सेकेंड, तो 20 दिया है, 25 दिया है, 15 दिया है, 18 दिया है। अब 20 और 15 का एलसीएम कितना होता है, 20 और 15 का एलसीएम हो जाएगा 60, तो दोनों को मैंने 60 बना दिया, इंटू थ्री का मतलब 75, इंटू फोर का मतलब 72 आई थिंक बन जाएगा, हाँ 72 आई थिंक बनेगा। 3 रुपीज़ का प्रॉफिट है, अपॉन 75 इंटू हंड्रेड कर दूंगा मैं, ये वन आ जाएगा 215514। देखो 4% का आपको यहाँ पे प्रॉफिट नजर आ रहा है। 4% का क्या आएगा, चलो दो बार 4 है पर कोई नहीं, 4% का आपको क्या नजर आ रहा है यहाँ पे, सॉरी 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 प्रो प्रॉफिट नहीं लॉस नजर आ रहा है ना, क्योंकि आपको यहाँ पे 75 रुपीज़ की चीज़ आप खरीद रहे हो और 72 में आप बेच रहे हो, तो आपको यहाँ पर 3 रुपीज़ का क्या हुआ है, ये 3 रुपीज़ का क्या हुआ है, लॉस हुआ है। तो लॉस परसेंटेज आपका 4% का है। मतलब देखो यहाँ पे दो जगह 4 जरूर लिखा है, बट एक शायद प्रॉफिट है, एक शायद लॉस है, क्योंकि मैंने मेंशन नहीं किया, तो आप इसको लॉस कंसिडर करना कि 4% का यहाँ पे लॉस हुआ है। देखो इजीली फटाफट हो गया। अब थोड़ा सा इसके वेरिएशन पे भी हम लोग एक छोटा सा नज़र जो है डालते हैं। अब वेरिएशन में क्या है, वेरिएशन का क्वेश्चन देखो, पढ़ो कि संगीता ने 1200 रुपए की 1200 कॉपीज खरीदे। देखो क्वांटिटी इसमें दिया गया 1200 क्वांटिटी है, ठीक है, और रेट क्या है उसका खरीदने का, खरीदने का रेट है उसका 15 को 20 रुपए में खरीद रही है वो, और बेच कितने में रही है वो, 20 को 15 रुपए में, ठीक है। तो आप सबसे पहले बोलोगे तो सर कि एलसीएम बराबर ले लो, एलसीएम निकाल लो। एलसीएम से सर आपको मिलेगा 60, है ना, क्योंकि 15 और 20 का 60 आता है ना। तो आप बोलोगे सर 60 60 ले लो दोनों को, सर इसको इंटू थ्री करूंगा मतलब टोटल भी इंटू थ्री हो जाएगा, और सर इसको सॉरी ये टोटल 3 नहीं इंटू फोर होगा ना, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी होता है, तो ट्वेंटी फोर ज़ा एट्टी और ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव।
अब आप बोलोगे कि सर यहाँ पर मुझे प्रॉफिट पूछा है, यहाँ पे मुझे ट्रांजैक्शन में कितना प्रॉफिट हुआ है लॉस पूछा है वो पूछा है, यहाँ पे मुझे परसेंटेज नहीं पूछा। तो आपको तो यहाँ पर क्वांटिटी दी गई है ना 1200, 60 थोड़ी ना क्वांटिटी है। तो आप क्या बोलोगे कि सर 60 जो है, जब आपने क्वांटिटी को 60 रखा था तो आपको लॉस कितने का नजर आ रहा है, लॉस कितने का नजर आ रहा है, 35 रुपीज का लॉस नजर आ रहा है, बराबर है, है ना। लॉस कितने का नजर आ रहा है, 35 रुपीज का। बट अगर मैं 1200 रुपये क्वांटिटी रखूँ, जो कि ओरिजिनल है मेरी, 1200 ही मेरी क्वांटिटी है, तो अगर मैं 1200 रुपये क्वांटिटी, 1200 क्वांटिटी रखूँ तो मुझे लॉस कितने का होगा, है ना। एकदम सिंपल, ये जीरो ये जीरो कट, सिक्स टू ज़ा ये ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी होता है और थर्टी फाइव ट्वेंटी ज़ा कितना होता है, सेवन हंड्रेड का। यहाँ पर मुझे सेवन हंड्रेड का नन ऑफ दीज जो आएगा वो सेवन हंड्रेड का मुझे क्या हो जाएगा यहाँ पे क्लियर कट लॉस हो जाएगा, ठीक है ना। सेवन हंड्रेड का मुझे क्या हो जाएगा यहाँ पे क्लियर कट मुझे लॉस जो है देखने के लिए मिल जाएगा। तो देखो नन ऑफ दीज ऑप्शन है, थोड़ा सा टिक करने में डर भी जरूर लगता है, बट स्टिल ये आंसर जो है एकदम राइट है आपका कि सर सिक्सटी क्वांटिटी ले रहे थे तो यहाँ पर मुझे प्रॉफिट लॉस जो हो रहा था थर्टी फाइव रुपीज़ का हो रहा था, बट अगर वही मैंने बारह सौ क्वान्टिटी ली, क्योंकि एक्चुअली में बारह सौ ही है क्वान्टिटी, तो टोटल ट्रांजैक्शन जो, जो हो जाएगा मुझे सेवन हंड्रेड रुपीज़ का जो है मुझे लॉस जो है यहाँ पे झेलना पड़ेगा, ठीक है। चलो एक और थोड़ा सा वेरिएशन लेते, एक और वेरिएशन लेते कि देखो पाँच सौ कॉपी, अब देखो दिनेश बॉट फाइव हंड्रेड कॉपीज, मतलब क्वांटिटी आपको मेंशन है कि सर फाइव हंड्रेड जो है वो आपकी क्वांटिटी है, और रेट क्या है इसका सर, रेट क्या है, तो रेट जो है वो पच्चीस आर्टिकल को उसने खरीदा है अट्ठाईस रुपये में और बीस आर्टिकल को उसने बेच दिया है अठारह रुपये में, ठीक है। पच्चीस का तो अट्ठाईस और बीस का कितना हो गया, अठारह हो गया। अब फिर से मुझे इसमें लॉस और गेन पूछा है परसेंटेज के फॉर्म में नहीं, नॉर्मल रुपीज में। तो फिर से वही बात कि सर एलसीएम निकाल लेते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं, हंड्रेड और सॉरी ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी का एलसीएम तो मैं अच्छी तरीके से जानते हो, आई थिंक ज़्यादा डिफिकल्ट तो बिल्कुल भी नहीं है ये। ये आ जाएगा आपका हंड्रेड। तो अगर क्वांटिटी आपका हंड्रेड है, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव कितना था, हंड्रेड फोर ज़ा, तो ये फोर ज़ा कितना हो जाएगा, एटी हो जाएगा, आई थिंक वन वन टू हो जाएगा। और ये फाइव ज़ा कितना हो जाएगा, फाइव ज़ा आई थिंक नाइन्टी हो जाएगा। यहाँ पे आपको क्लियर कट जो है प्रॉफिट नज़र आ रहा है, प्रॉफिट नज़र आ रहा है कितने रुपीज़ का, आई थिंक ट्वेंटी टू रुपीज़ का प्रॉफिट नज़र आ रहा है, ठीक है ना। कितना नज़र आ रहा है प्रॉफिट आपको, ट्वेंटी टू रुपीज़ का यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। बट क्वांटिटी मेरा हंड्रेड थोड़ी ना है, क्वांटिटी मेरा हंड्रेड थोड़ी ना है, और प्रॉफिट जो मुझे अगर हंड्रेड के ऊपर बाईस रुपये का मिल रहा है तो मेरा एक्चुअल जो क्वांटिटी है वो तो पाँच सौ रुपये है, है ना, फाइव हंड्रेड रुपीज़ है तो मुझे प्रॉफिट कितना होना चाहिए था, इसका देखो ये पाँच गुना है तो इसका पाँच गुना हो जाएगा एक सौ दस रुपये, ठीक है ना। एक सौ दस रुपये का जो है आपको प्रॉफिट मिलेगा अगर आप पाँच सौ कॉपी को इस रेट में खरीदते हो और इस रेट में अगर बेचते हो तो फिर, ठीक है ना। देखो एकदम क्लियर कट आपको क्लियर कट आपको चीज़ें समझ में आ, आनी चाहिए। यहाँ पे ये करके यहाँ पे मैंने क्वांटिटी को जो है सेम बनाने की कोशिश की है ताकि अगर क्वांटिटी सेम हो तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट जो है क्लियर कट नज़र आ रहा है। देखो अगर आपने पच्चीस ही आर्टिकल खरीदा है और बेचने में सिर्फ बीस ही आर्टिकल बेचा तो अभी भी तो पाँच बाकी है, तो इसलिए आप चीज़ों को यहाँ पे कंपैरिजन बिल्कुल नहीं कर पाओगे। बट अगर क्वांटिटी अगर आप सेम कर लेते हो तो चीज़ों को बड़े ही ईजिली आप कैलकुलेट कर सकते हो। और क्वांटिटी सेम किससे करोगे, with the help of LCM के थ्रू जो है चीज़ों को आप जो है सॉल्व कर सकते हो। सो आई होप सो कि आप लोग को वीडियो जो है पसंद आ रहा है और कॉन्सेप्ट जो है एकदम क्लियर है। अगर स्टिल कोई भी मेरे से मिस्टेक हो रही हो तो आप ज़रूर, और डाउट क्रिएट हो रहा हो तो ज़रूर मुझसे जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूँ, आज के लिए इतना ही रहेगा। नेक्स्ट लेक्चर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए सभी को take care and bye bye.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.